Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बीटरूट से एक ऐसी रेसिपी जो बड़ों तो क्या बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, जब भी आपको बच्चों को कुछ हेल्दी खिलाना हो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं, बच्चों को ज़रूर पसंद आएगा। इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस कुछ चीज़ों में बन जाती है ये। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने सात से आठ चुकंदर लिए हैं। इसको हमने बहुत ही अच्छे से धो लिया है। इसको हम कुकर के अंदर डाल देंगे और डालेंगे इसमें लगभग आधा ग्लास तक पानी और इसको हम पैक करके उबलने के लिए रख देंगे। लगभग चार से पाँच सीटी आने तक उबाल लेंगे। तो चलिए गैस ऑन करते हैं और इसे उबलने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप बीटरूट खाते हैं या नहीं। अगर नहीं खाते तो आप इस तरीके की रेसिपी बना के खा सकते हैं। बीटरूट में काफ़ी ज़्यादा आयरन होता है, बहुत सारे विटामिन होते हैं, बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, तो इसे ज़रूर अपनी डाइट में शामिल करें और बच्चों को भी खिलाएं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने बीटरूट को छील कर लंबे और पतले पीसेस में कट कर लिया है। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सिर्फ दो मिनट में बनकर तैयार हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। गैस ऑन करेंगे, तेल हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। तो कढ़ाई के अंदर हमने दो चम्मच तक तेल डाला है। ये वेजिटेबल ऑयल है, आप जो भी ऑयल खाते हो आप अपने पसंद का ऑयल ले सकते हैं। चलिए तड़का लगाते हैं। तड़के के लिए हम लेंगे एक चम्मच तक राई, एक चम्मच सफ़ेद तिल। तो राई और तिल को थोड़ा चटक जाने देते हैं। इसके बाद हम डालेंगे लहसुन। यहाँ पर हमने चार से पाँच कली लहसुन ली है, इसको भी हमने पतले और लंबे पीसेस में कट कर लिए हैं। इसके साथ हम डाल देंगे दो हरी मिर्च, इसको भी हमने लंबाई में कट कर लिया है। और इसी के साथ हम डाल देंगे दो प्याज, इसको भी हमने पतले और लंबे पीसेस में कट करके रखा है। थोड़ी देर इसको भून लेते हैं, बहुत ज़्यादा प्याज को ब्राउन नहीं करना है। तो यहाँ पर हम गैस की आंच को तेज़ करेंगे और तेज़ आंच पर सिर्फ एक से दो मिनट तक प्याज भूनेंगे, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। इसमें हम डाल देंगे शिमला मिर्च, इसको भी हमने पतले और लंबे पीसेस में कट कर लिया है। तो यहाँ पर हमने एक छोटी साइज़ की शिमला मिर्च ली है, इसको हमने पतले और लंबे पीसेस में कट कर लिया है। आप अपने पसंद से कोई भी साइज़ में कट कर सकते हैं, थोड़ा मोटा या थोड़ा बारीक जैसा भी रखना हो आप रख सकते हैं। तो शिमला मिर्च को भी बहुत ज़्यादा हमें नहीं भूनना है, सिर्फ एक से दो मिनट तक भून लेंगे। इसके अंदर हम डालेंगे एक छोटे चम्मच तक चिली सॉस और इसके साथ हम डालेंगे एक बड़े चम्मच तक टोमेटो सॉस। साथ में हमने लिया है एक छोटे चम्मच तक सोया सॉस। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने चिली सॉस का इस्तेमाल थोड़ा कम किया है, मेरे बच्चे ज़्यादा तीखा नहीं खाते हैं। अगर आपको तीखा पसंद है या आपके बच्चे थोड़ा ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो आप थोड़ा चिली सॉस ज़्यादा डाल सकते हैं या चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने कटे हुए बीटरूट डाल दिए हैं। बस इसको हमें बहुत ही अच्छे से चला देना है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको बनने में, सिर्फ दो से तीन मिनट में ये डिश रेडी हो जाती है। थोड़ी देर इसको भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, सिर्फ नाम भर का। अगर आपके पास चाट मसाला हो तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं।
अब हम इसके अंदर डालेंगे एक छोटा चम्मच तक नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, आपको जितना कम या ज़्यादा पसंद हो आप डाल सकते हैं। इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा नींबू का जूस। तो इसके ऊपर से थोड़ा सा नींबू का जूस डालेंगे। बीटरूट का टेस्ट वैसे ज़्यादा किसी को पसंद नहीं होता है, लेकिन इसका खट्टा मीठा टेस्ट बहुत ज़्यादा आपको पसंद आएगा। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। ऊपर से थोड़ी सी हरी धनिया डाल देंगे।